ओडिशा में फतेह हासिल करने के लिए कांग्रेस ने चुनावी रणनीति तैयार कर ली है। स्टार प्रचारक पहले चरण में होने वाले चार लोकसभा और 28 विधानसभा क्षेत्रों में प्रचार करेंगे। इस क्रम में सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी के साथ तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी के भी ओडिशा आने की उम्मीद है। इसी के साथ कन्हैया कुमार के रोड शो की भी संभावना है। ओडिशा में लोकसभा चुनाव से पहले नेताओं के पाला बदलने का दौर जारी है। इस क्रम में कोरापुट जिले के लक्ष्मीपुर से पूर्व विधायक कैलाश चंद्र कुलेसिका भाजपा में शामिल हो गए हैं। हालांकि कुछ दिनों पहले ही वह कांग्रेस छोड़ बीजद में शामिल हुए थे, लेकिन लक्ष्मीपुर से उन्हें टिकट न दिए जाने पर नाराज होकर उन्होंने पार्टी छोड़ दी और भाजपा में शामिल हो गए। ओडिशा की पूर्व मंत्री कमला दास का कटक में निधन हो गया है। उन्होंने कटक के एक निजी अस्पताल में अंतिम सांस ली। उनके फेफड़ों में संक्रमण हो गया था। मृत्यु के समय उनकी उम्र उनासी वर्ष थी। बीती रात बारह बजकर पंद्रह मिनट पर इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ा। वह बीजू पटनायक एवं नवीन पटनायक की कैबिनेट में मंत्री रह चुकी हैं। बीजेडी कैंडिडेट लिस्ट बीजद मुखिया और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने बालेश्वर लोकसभा सीट पर पार्टी के उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। नवीन पटनायक ने हाल ही में भाजपा छोड़कर बीजद में शामिल हुई लेखा श्री को बालेश्वर से उम्मीदवार बनाया है। इसी के साथ नवीन पटनायक ने नौ विधानसभा सीटों के लिए भी उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। ओडिशा में लोकसभा चुनाव के साथ साथ विधानसभा चुनाव होना है। चुनाव को लेकर नवीन पटनायक की पार्टी बीजू जनता दल ने 38 सदस्यीय घोषणा पत्र कमेटी का गठन कर दिया है। इस कमेटी का अध्यक्ष सांसद चंद्रशेखर साहू हैं। वहीं अमर पटनायक को संयोजक की जिम्मेदारी दी गई है। इस घोषणा पत्र कमेटी में छह लोगों को उपाध्यक्ष बनाया गया है। ओडिशा पॉलिटिक्स ओडिशा भाजपा के प्रदेश चुनाव प्रभारी विजय पाल सिंह तोमर ने कहा कि भाजपा के शेष उम्मीदवारों की सूची जल्द ही जारी होगी। उन्होंने कहा कि राज्य की शेष सभी विधानसभा सीटों के लिए प्रत्याशियों के नामों की घोषणा 20 तारीख तक हो जाएगी। उन्होंने कहा कि केंद्रीय नेतृत्व के ओडिशा में चुनाव प्रचार करने पर दो तीन दिन में निर्णय लिया ले जाएगा। ओडिशा में कांग्रेस के विधायक मोहम्मद मुकिम को बड़ा झटका लगा है।
ओडिशा ग्रामीण आवास और विकास निगम ओआरएचडीसी भ्रष्टाचार मामले में हाई कोर्ट ने निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखा। भुवनेश्वर विशेष विजिलेंस अदालत ने उन्हें तीन साल जेल की सजा सुनाई थी। हाई कोर्ट से निराशा हाथ लगने के बाद अब विधायक मोहम्मद मुकिम क्या करते हैं, इस पर सबकी नजर है। राज्य सरकार की ओर से जीवन जीविका सहायता योजना में सभी राशन कार्ड धारकों को एक एक हजार रुपये सहायता राशि दी गई है। राजगांगपुर ब्लॉक में इस योजना में तेईस हजार आठ सौ नवासी कार्ड धारक परिवारों को शामिल किया गया था। इनमें से 346 कार्ड धारक सहायता राशि लेने के लिए नहीं पहुंचे, जिससे उनके उनके हिस्से की राशि तीन दशमलव चार छह लाख रुपए सरकारी कोष में वापस कर दी गई है। ओडिशा में बरगढ़ जिला अध्यक्ष और पूर्व सांसद प्रभास सिंह ने बीजद पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के लिए वह नवीन निवास आए और पार्टी सुप्रीमो नवीन पटनायक को अपना इस्तीफा सौंपा। इस चुनाव में प्रभास बरगढ़ लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के लिए बीजद से टिकट मिलने की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन पार्टी ने उनकी जगह परिणीता मिश्रा को टिकट दे दिया। भुवनेश्वर के बालेश्वर जिले के जलेश्वर प्रखंड मोहम्मदनगर पटना पंचायत के चालंती गांव में अचानक वज्रपात गिरा और इस कारण काफी नुकसान भी हुआ। वज्रपात के कारण एक घर की दीवार टूट गई और छत को भी काफी नुकसान पहुंचा। वहीं इसके अलावा इसी गांव में एक नारियल का पेड़ भी पूरी तरह से झुलस गया और घर में टीवी, फ्रिज, कूलर सहित कई बिजली का सामान भी जल गया। राज्य के सरकारी अस्पताल में कार्य करने वाले डॉक्टर निजी अस्पताल में जाकर कार्य कर रहे हैं और इस पर पाबंदी को लेकर हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई है। इस याचिका को हाई कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है और इस संबंध में हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब तलब कर चार हफ्तों में जवाब दाखिल करने को कहा है। भोजपुरी स्टार पवन सिंह को भाजपा ने आसनसोल से प्रत्याशी बनाया था, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ने से मना कर दिया। फिर आरा से चुनाव मैदान में उतरने की चर्चा थी। इस बीच भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह काराकाट लोकसभा सीट चुनाव लड़ने का फैसला किया है। इस सीट से एनडीए के प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा मैदान में हैं। लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर ईवीएम चर्चा में है।
ईवीएम को लेकर लगातार सवाल उठाने वाले दिग्विजय सिंह ने फिर यह मुद्दा छेड़ा है। इस बार उन्होंने चुनाव आयोग पर भी आरोप लगाया कि आयोग उनके सवालों का जवाब नहीं दे रहा है और नहीं मिलने का समय दे रहा है। उन्होंने ईवीएम को लेकर तीन सवाल भी आयोग से पूछे हैं। मायावती के करीबी माने जाने वाले भीम राजभर आजमगढ़ लोकसभा से बसपा के प्रत्याशी बनाए गए हैं। उनका मुकाबला भाजपा सांसद दिनेश लाल यादव निरहुआ और सपा नेता धर्मेंद्र यादव से होगा। बहुजन समाजवादी से घोषित सदर प्रत्याशी भीम राजभर मऊ जनपद मुख्यालय से करीब सात किलोमीटर दूर मोहम्मदपुर बाबूपुर गांव के रहने वाले हैं। वह 1985 से पार्टी के सक्रिय सदस्य हैं। समाजवादी पार्टी ने शुक्रवार को लोकसभा प्रत्याशियों की एक और लिस्ट जारी कर दी। सपा ने उत्तर प्रदेश में दो और प्रत्याशियों के नाम का ऐलान किया है। कौशाम्बी से पुष्पेंद्र सरोज और कुशीनगर लोकसभा सीट से अजय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू सैंथवार को टिकट दिया है। सपा कांग्रेस गठबंधन में कौशाम्बी व कुशीनगर सीट सपा के खाते में आई थी। सीएम योगी ने कैराना लोकसभा क्षेत्र में आयोजित जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि भाजपा सरकार ने निजी नलकूप किसानों को फ्री में बिजली मुहैया कराई है। बेटी के जन्म से लेकर वैवाहिक जीवन तक की योजना हमने बनाई है। पहले केवल दो तीन जिलों के लोग ही सरकारी भर्तियों में शामिल होते थे। पहले माफिया सिर चढ़कर बोलते थे, अब दंगा करने वाले दंगा करना भूल गए हैं। कांग्रेस नेता शशि थरूर ने वामपंथियों पर वोट बांटने का आरोप लगाया है। शशि थरूर ने कहा कि यह विडंबना है कि वामपंथी संसदीय सीट पर भाजपा विरोधी वोटों को विभाजित करना चाहते हैं और वायनाड में गठबंधन धर्म का प्रचार करना चाहते हैं, जहां से राहुल गांधी चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस नेता ने कहा, लेफ्ट के पास भाजपा के कुशासन को लेकर कुछ नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश से प्रमुख सात गेमर से मुलाकात की और उनके साथ कंप्यूटर और मोबाइल पर गेम भी खेला। इन गेमर के साथ मुलाकात को संक्षिप्त वीडियो साझा किया गया है और पूरा एपिसोड शनिवार को प्रसारित किया जाएगा। युवाओं और बच्चों में लोकप्रिय गेम बनाने वाले युवा गेमर प्रधानमंत्री मोदी को मोबाइल व कंप्यूटर पर उल्लास और दक्षता के साथ गेम खेलते देखकर आश्चर्यचकित थे। इंटरनेट मीडिया मंचों का अत्यधिक दुरुपयोग किए जाने पर सुप्रीम कोर्ट ने चिंता जताई है।
जस्टिस अनिरुद्ध बोस, अब सेवानिवृत्त, और जस्टिस बेला त्रिवेदी की पीठ ने एक मामले के संबंध में फेसबुक पर भ्रामक पोस्ट डालने के लिए असम में All India United Democratic Front के विधायक करीमुद्दीन बारभुइया के विरुद्ध अवमानना कार्यवाही शुरू करते हुए यह टिप्पणी की। इस मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया गया था। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज चीन के साथ सीमाओं पर यथास्थिति बहाल करने का वादा करने वाले कांग्रेस के घोषणा पत्र की जमकर आलोचना की। न्यूज एजेंसी एएनआई के साथ एक इंटरव्यू में राजनाथ सिंह ने कहा कि मैं देशवासियों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि पीएम मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के तहत कोई भी हमारी एक इंच जमीन पर भी कब्जा नहीं कर सकता है। अमर सिंह चमकीला नेटफ्लिक्स पर रिलीज हो गई है। इम्तियाज अली म्यूजिकल फिल्मों के लिए जाने जाते हैं और अमर सिंह चमकीला उनके निर्देशन में बनी बेहतरीन फिल्म है। दिलजीत दोसांझ और परिणीति चोपड़ा ने लीड रोल निभाया है। फिल्म की कहानी पंजाब के रॉकस्टार कहे जाने वाले गायक संगीतकार अमर सिंह चमकीला की बायोपिक है, जिनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। चौदह साल बाद आ रही एकता कपूर निर्मित फिल्म एल एस डी दो एल एस डी दो ट्रेलर अगले हफ्ते सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। टीजर आउट होने के बाद से ही फिल्म काफी चर्चा में है। अब मूवी का ट्रेलर भी आउट हो गया है। ट्रेलर का एक एक सीन रोंगटे खड़े कर देने वाला है। टेक्नोलॉजी की दुनिया पर आधारित फिल्म इंटरनेट के सच से पर्दा उठाती है। साल 2024 में दो बड़ी फिल्में बड़े मियां छोटे मियां और मैदान एक साथ थिएटर्स में रिलीज हुई। दोनों ही फिल्मों में बॉलीवुड के सुपरस्टार्स लीड रोल में थे। बड़े मियां छोटे मियां में अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ तो वहीं मैदान में अजय देवगन शामिल हैं। हालांकि दोनों फिल्मों के बजट में काफी अंतर है। भारतीय टीम के पूर्व ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह ने मुंबई इंडियंस के तेज गेंदबाज को आईपीएल का सुपरस्टार करार दिया है। हरभजन सिंह ने कहा कि लोग अधिकतर विराट कोहली या एमएस धोनी की बात करते हैं क्योंकि यह बल्लेबाजों का खेल है, लेकिन आप अगर आईपीएल के सुपरस्टार की बात करें तो यह तेज गेंदबाज अब तक सबसे आगे हैं। जाने भज्जी ने किसका नाम लिया। रोहित शर्मा का बल्ला इंटरनेशनल क्रिकेट में इन दिनों जमकर बोल रहा है। हिटमैन क्रिकेट के तीनों ही फॉर्मेट में बल्ले से खूब धमाल मचा रहे हैं।
बल्ले के साथ साथ रोहित की कप्तानी भी लाजवाब रही है। इस बीच रोहित ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास को लेकर अपनी बात रखी है। भारतीय कप्तान ने बताया है कि अभी वो ऐसा कुछ नहीं सोच रहे हैं। आईपीएल 2024 के 26वें मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स की भिड़ंत दिल्ली कैपिटल्स के साथ होगी। केएल राहुल की कप्तानी में लखनऊ की टीम जीत की हैट्रिक लगा चुकी है। वहीं दिल्ली इस सीजन अब तक खेले पांच मैचों में से सिर्फ एक में ही जीत दर्ज कर सकी है। दोनों टीमों के बीच यह मुकाबला लखनऊ के इकाना स्टेडियम में खेला जाएगा। हीरो मावरिक 440 को तीन वेरिएंट्स बेस, मिड और टॉप में पेश किया गया है। इनकी एक्स शोरूम कीमतें क्रमशः एक दशमलव नौ नौ लाख, दो दशमलव एक चार लाख और दो दशमलव दो चार लाख रुपए हैं। आपको बता दें कि इसकी बुकिंग पहले से ही ओपन है और इसे कंपनी के प्रीमिया डीलरशिप के माध्यम से बेची जाएगी। ब्रांड ने घोषणा की है कि वे 15 अप्रैल से मावरिक 440 की डिलीवरी शुरू करेंगे। मर्सिडीज की ओर से एस तिरसठ ई परफॉर्मेंस और सी तिरसठ एस ई परफॉर्मेंस पेश की जाएगी। जर्मन कंपनी की दोनों ए एम जी पहली बार 2022 के अंत में सामने आए अपने संबंधित नवीनतम जीन समकक्षों पर आधारित हैं। मर्सिडीज का दावा है कि उनके हाइब्रिड सिस्टम में ऐसी तकनीक है जो फार्मूला एक से ली गई है। आइए अपकमिंग कारों के बारे में जान लेते हैं। साउथ कोरियाई कार निर्माता हुंडई मोटर्स की ओर से भारतीय बाजार में कई बेहतरीन कार्स एंड एसयूवीज को ऑफर किया जाता है। हुंडई मोटर इंडिया की ओर से हाल में ही हैचबैक कार के तौर पर ऑफर की जाने वाली ग्रैंड आई दस एनआईओएस का नया कॉरपोरेट वेरिएंट लॉन्च किया गया है। इसे किस कीमत पर और किन खूबियों के साथ लाया गया है, आइए जानते हैं। ब्रिटिश कार निर्माता एमजी मोटर्स की ओर से भारतीय बाजार में हेक्टोर एसयूवी को ऑफर किया जाता है। कंपनी ने इस मिड साइज एसयूवी का नया वेरिएंट ब्लैकस्टॉर्म एडिशन लॉन्च कर दिया है। एमजी मोटर्स की ओर से इस एसयूवी को किन खूबियों के साथ लाया गया है, MG Hector Blackstorm edition की प्राइस क्या रखी गई है, आइए जानते हैं।